तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम ऐसी प्राइवेट यूनिवर्सिटी की जो कि पार्टिसिपेट कर रही है CUET के प्रोग्राम में, और इसके बेसिस पे ही आपको यहां बहुत सारे ऑफर किए जा रहे हैं कोर्सेज। तो आप भैया apeejay stya university नाम तो सुना ही होगा आपने, ये गुरुग्राम हरियाणा में एनसीआर में सिचुएटेड यूनिवर्सिटी है, प्राइवेट यूनिवर्सिटी है और बहुत ही अच्छे इनके रिकॉर्ड्स हैं। क्या कैसी चीजें हैं पूरा हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप भी इस यूनिवर्सिटी को टारगेट कर रहे हैं तो इस वीडियो को देखना है बिल्कुल आखिर तक, ताकि सारी की सारी जानकारी इस यूनिवर्सिटी की आपको हो जाए। क्या Placement रिकॉर्ड्स हैं, क्या फैसिलिटीज हैं, कौन कौन से कोर्सेज हैं, क्या वैरायटी ऑफ कोर्सेज है, ये सारी चीजें आपको यहां मिल जाएंगी इस वीडियो में। साथ ही साथ दोस्तों में भी इसको शेयर कर देना है ताकि उनका भी भला हो जाए, और चैनल सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है क्योंकि कोर्सेज की, कॉलेजेस की और करियर से जुड़ी हर जानकारी यही इसी चैनल पर आपको मिलने वाली है। और अगर आप चाहते हैं कि आपकी प्रोफाइल के आधार पर हम बताएंगे क्या होगा आपके लिए बेस्ट, तो नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म है जिसको फिलअप करिए और उसके बेसिस पे हम बताएंगे आपके लिए क्या हो सकता है बेस्ट। तो चलिए स्टार्ट करेंगे। apeejay stya university, अच्छा नाम है भैया, 2010 में स्टैब्लिश्ड हुई है यूनिवर्सिटी, प्राइवेट यूनिवर्सिटी है जिसका कैंपस अराउंड 22 एकर्स में फैला हुआ कैंपस है जो कि गुरुग्राम हरियाणा में सोहना में जो है स्टैब्लिश्ड है। और साथ ही साथ इनके अप्रूवल्स की बात करें तो UGC, AIAER, NCT, BCI, PCI, ACU, AIU, यानी तमाम वैरायटी ऑफ कोर्सेज आपको यहां पे मिलने वाले हैं। इनकी ऑफिशियल वेबसाइट जहां सारी जानकारी आप चाहें तो देख सकते हैं, H T T P S dot university dot A P J dot E D U, ये ऑफिशियल वेबसाइट है जहां पे आपको सारी इनकी जानकारी मिल जाएगी। तो भैया बढ़िया है, एक बार चेक जरूर कर लीजिएगा। इनके स्कूल्स की बात करें तो इंजीनियरिंग and technology, visual arts और design, journalism and mass communication, bio sciences, pharmaceutical sciences, इसके अलावा management sciences, legal studies, education, behavioural sciences, ये सारे के सारे स्कूल्स हैं जो कि अलग अलग वैरायटी ऑफ कोर्सेज प्रोवाइड कराते हैं, उनका देख रेख करते हैं, सारी चीजें। ठीक है ना भैया, कोई दिक्कत परेशानी किसी को भी। कोर्सेज क्या क्या ये CUET में प्रोवाइड करा रहे हैं, जैसा मैं पहले ही बता चुका हूं कि प्राइवेट यूनिवर्सिटी के बावजूद ये पार्टिसिपेट कर रहे हैं CUET 2023 में। तो भैया CUET के बेसिस पे आप इस यूनिवर्सिटी में भी एडमिशन ले सकते हैं। तो क्या क्या कोर्सेज आपको यहां पे मिल जाएंगे अगर आप फोकस करना चाहें, तभी तो टारगेट करेंगे ना भाई। तो कोर्सेज आप देखें, बैचलर ऑफ फार्मेसी यानी बी फार्मा जिसको कहा जाता है, डी फार्मा भी कराते हैं, और बीटेक कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग से, और BA honours journalism and mass communication से, BCom honours accounting and finance से कोलैबोरेशन है इनका एसीसीए के द्वारा, और बैचलर ऑफ आर्ट ऑनर्स यानी बीए ऑनर्स कराएंगे journalism and mass communication Hindi भाषा में। तो ये सारे के सारे कोर्सेज हैं। और भी आप देखना चाहें कोर्स तो BA LLB honours, bachelor of administration BBA honours, human resource से बीबीए ऑनर्स, मार्केटिंग से बीबीए एलएलबी ऑनर्स, इसके अलावा bachelor of science and medical laboratory and technology, फिर बिया bachelor of design B जो कि फैशन डिजाइन में होगा, इंटीरियर डिजाइन में होगा। इसके अलावा इंटीग्रेटेड कोर्सेज करवाते हैं, bachelor of technology, master of technology, dual degree वाले बीटेक एमटेक प्रोग्राम, साथ ही साथ bachelor of design graphic design से भी ये कंडक्ट करवाते हैं ये कोर्सेज। साथ में अगर आप देखें तो B design animation and multimedia, BTech in biotechnology, B design and production design, product design जिसको बोलते हैं, डिजाइन आप इंटरेक्शन डिजाइन में भी कर सकते हैं। इंटीग्रेटेड बैचलर कोर्सेज हैं यहाँ पे साइंस और एजुकेशन के, यानी बीएससी बीएड के कोर्सेज कंडक्ट कराते हैं। इंटीग्रेटेड बीए और बीएड कोर्सेज भी है। इसके अलावा diploma of medical laboratory technology, bachelor of administration honours financial market collaboration with NSE academy. तो ये बहुत सारी वैरायटी ऑफ कोर्सेज आपको यहाँ पे मिल जाने वाली है। इनके Fees स्ट्रक्चर की बात करें तो अगर आप कोई डिप्लोमा कोर्स करते हैं तो फोर्टी थाउजेंड के अराउंड इनकी Fees है डिप्लोमा कोर्सेज की। अगर बीटेक करते हैं तो भाई साहब दो लाख साठ हजार रुपए प्रति वर्ष की Fees है। चार साल के कोर्सेज होते हैं बीटेक के, उसके हिसाब से बीए कोर्सेज भी आपके अराउंड इसी के आसपास ये कंडक्ट करवाते हैं। तो Fees स्ट्रक्चर, चूंकि प्राइवेट यूनिवर्सिटी है आप देख पा रहे होंगे, तो Fees स्ट्रक्चर भी बहुत हाई हो जाता है प्राइवेट यूनिवर्सिटीज का। स्कॉलरशिप जो है, हाँ ये अवेलेबल है बिल्कुल। यहां आप देखेंगे तो इनकी रेंज जो है पैंसठ हजार से लेके दो लाख चालीस हजार प्रति वर्ष के हिसाब से ये स्कॉलरशिप्स भी प्रोवाइड कराते हैं, ताकि जो बच्चे हैं, हाँ, जो इकोनॉमिक रूप से बहुत अच्छे नहीं है, बैकग्राउंड इनका अच्छा नहीं है और जो अफोर्ड नहीं कर सकते तो वो है। आप में से भी अगर ऐसे लोग हैं जो Fees अफोर्ड नहीं कर सकते और अच्छी एजुकेशन चाहते हैं, क्या आपके लिए बेस्ट होगा ये हम बताएं तो नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म है जिसको फिलअप करिए और आपके बेसिस पे हम बताएंगे क्या होगा आपके लिए बेस्ट। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पे इनने भैया बहुत सारी व्यवस्थाएं करके रखी है, फाइनेंशियल एड्स की व्यवस्था करके रखी है, मेरिट स्कॉलरशिप भी है, ग्रांट और फेलोशिप है, लोन्स की व्यवस्था भी बच्चों के लिए इन्होंने करके रखी है ताकि बच्चे पढ़ाई तो एटलीस्ट कर पाए, भली लोन लेके करें, ठीक है। Placement की रिकॉर्ड्स आप देखें तो कॉर्पोरेट रिसोर्स सेंटर है यहाँ पे, इंक्यूबेशन सेंटर है, इंडस्ट्री इंटरफेस है, हाईएस्ट पैकेजेस जो इनके गए हैं रिकॉर्ड्स 12 एलपीए 12 लाख प्रति वर्ष के हाईएस्ट पैकेजेस इनने दिए हुए बच्चों को प्लेस करवाया है। एवरेज Placement 4 से 5 लाख का है। तो आप देखें अगर कि Fees स्ट्रक्चर कैसा है उसके हिसाब से अगर 4-5 लाख का आपको ये प्रोवाइड करा रहा है ऑन एन एवरेज Placement, तो खराब नहीं है लेकिन बहुत अच्छा भी नहीं है, सच्चाई अगर बात हम करें तो। हाँ सच्चाई है, हमें आरओआई के टर्म्स में नहीं मिल रहा, रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट, अगर हम इन्वेस्ट इतना कर रहे हैं तो रिटर्न उसके हिसाब से ज्यादा मिलना चाहिए ना। चलिए टॉप रिक्रूटर्स तो अच्छे हैं क्योंकि प्राइवेट यूनिवर्सिटी है तो कोलैबोरेशन बहुत सारे हैं, है ना। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे बिग बाजार, एचएसबीसी, जियो, इन्फोसिस और सारी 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 सीएनबीसी, ईसी, बहुत सारे इनके पार्टनर्स हैं जिसमें फैसिलिटीज आपके कॉलेज की बहुत सारी है। प्राइवेट यूनिवर्सिटी है तो तमाम फैसिलिटी आपको मिल जाएंगी। लर्निंग रिसोर्स सेंटर हो गया, लाइब्रेरी सर्विसेज हो गया, डिजिटल लाइब्रेरी हो गया, डेलनेट हो गया, साइफिंडर हो गया, रिसर्च डिस्कवरी के लिए प्रोक्वेस्ट हो गया, है ना, मनुपात्र हो गया। इसके अलावा भैया ई बुक सेंटर भी है, वर्ल्ड ई बुक लाइब्रेरी भी है, तो ये पढ़ने की व्यवस्थाओं के लिए इन्होंने सेंटर्स बनाए हुए हैं। हॉस्टल फैसिलिटीज है बहुत अच्छी, जहां पे आपको पावर बैकअप हो गया, वाईफाई की व्यवस्था हो गई, फर्निश्ड है, जिम्नेशियम है, dance room, music room, laundry facility, canteen की रात को खाने की भी व्यवस्था है, स्टूडियो अपार्टमेंट है, इंडोर गेम्स भी मिल जाएंगे, टेबल टेनिस, बैडमिंटन इत्यादि सारी चीज़ें। और भैया रीडिंग के लिए, घूमने फिरने के लिए मेडिकल रूम की व्यवस्था, सारी तमाम फैसिलिटीज़ हैं। ये आप देख पा रहे होंगे फोटो गैलरी में पूरा का पूरा आपको कॉलेज का ये पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर दिख जाएगा। समझ में आ रही है चीज़ें? हाँ भैया, बहुत अच्छी बात है। यहाँ करिकुलम के अलावा क्या करवाया जाता है? पढ़ाई के अलावा भी तो कुछ होना चाहिए ना। तो जी हाँ, यहाँ पे जेल मतलब कि ये लिटरेसी क्लब है, इसके अलावा पनाश ये जो सोशल कल्चरल क्लब है, लीजेंड स्पोर्ट्स क्लब है, रोड रोटार्ट क्लब भी है, नेशनल सर्विस स्कीम एनएसएस जिसको कहा जाता है, ये सारी व्यवस्थाएं, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज भी ये प्रोवाइड करवा देते हैं। अब कैंपस को घूमना फिरना है तो फोटोज में मैं घुमा फिरा देता हूँ, ये देख लो, वैसे भी मैंने खूब फोटो दिखाई दी है। तो हाँ, फोटो वोटो के मामले में तो भाई वैसे ही समस्या नहीं है। फेस्ट टेस्ट की, स्पोर्ट्स की व्यवस्था, लाइब्रेरी फैसिलिटीज़ है ना, लैब हो गई, यहाँ पे सारी व्यवस्थाएं आपको देख पा रहे होंगे। फाइनली क्या कंक्लूड होता है इस वीडियो में इन सारी चीज़ों के बाद, तो आप देखेंगे as a private university nice और far away from city crowd, ठीक है, दूर है, अच्छा है, सारी चीज़ें हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है, एनवायरनमेंट अच्छा है, टीचर्स भी ऑब्वियस सी बात है अच्छे ही रखे हैं, वेल क्वालिफाइड हैं, एजुकेटेड हैं और हेल्पफुल भी हैं। Placement के रिकॉर्ड्स की बात करें ठीक ठाक हैं, लेकिन यार जो हाईएस्ट पैकेजेस है, एवरेज पैकेजेस है, इसको थोड़ा और अच्छा रखते, Fees के हिसाब से आरओआई के टर्म में मुझे बहुत अच्छे नहीं लगे। वाईफाई इनेबल कैंपस है, वो आजकल हर जगह हो रहा है, ठीक है, लैब वगैरह रखनी पड़ेंगी ना यार आपको, अगर अच्छी फैसिलिटीज देनी है तो यही चीज़ है ना, बच्चों को हम क्या करें प्रैक्टिकली उनको थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग बनाएं। और अगर आप एनसीआर में जाके एडमिशन लेना चाहते हैं तो और भी सस्ती Fees में, कम Fees में बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। तो अगर आप भी चाहते हैं जानना कि आपके लिए क्या होगा बेस्ट, तो नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म है जिसको फिलअप करिए और आपकी प्रोफाइल के आधार पे हम बताएंगे क्या होगा आपके लिए बेस्ट ऑप्शन। अब भैया अगर आप देखना चाहें तो पहले एक बार कैंपस घूमाएं, वहां की व्यवस्थाएं देखाएं, कनेक्टिविटी देखाएं, सारी चीजों के बाद आप अगर चाहें तो इसको टारगेट फिर करें, मेरा तो यही सुझाव रहेगा। बाकी वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो उसको लाइक करना है, दोस्तों में शेयर जरूर कर देना है और चैनल सब्सक्राइब करना है ताकि कोर्सेज की, कॉलेजेस की और करियर से रिलेटेड सारी जानकारी यही इसी चैनल पे सबसे पहले आपको मिल पाए। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video.
For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.